हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर। और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों, आज की इस स्टोरी में आपको कई सारे नए English के Word meaning सीखने को मिलेंगे, उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा और जो Translation का जो पार्ट है, जो इसका प्रोसेस आपको बहुत ईजिली समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको हर वर्ड की मीनिंग बताऊंगा, उसके साथ ही जो इसका जो Grammar पार्ट है उसको हम बिल्कुल डिटेल में कवर करेंगे। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की जो कहानी है उसका टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है the louse and the bed bug. क्या मतलब हुआ? देखिए, लाउज का मतलब होता है जूं और बेड बग का मतलब होता है खटमल। तो इसका क्या मतलब हुआ? जूं और खटमल। तो दोस्तों, ये कहानी का टाइटल है, शीर्षक है और कहानी का जो टाइटल है वो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा <clears throat> interesting है और मैं उम्मीद करता हूँ कि कहानी भी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें और यदि आपको कोई भी नया Word meaning मिले तो आप उसे ज़रूर नोट करें। चलिए शुरू करते हैं। There lived a white louse named मन मंदारी सरपिनी। क्या मतलब हुआ? There lived a white louse मतलब एक सफ़ेद जूं रहा करती थी। नेम्ड, नेम्ड मतलब नामक या नाम की। क्या नाम था? मंदारी सा आ, मंदारी सा सरपीनी, मंदारी सरपीनी नाम की एक जूं रहा करती थी। इन the spacious bedroom मतलब कि एक विशाल शयन कक्ष में। दोस्तों, ये जो वर्ड है स्पेशियस, ये एक एडजेक्टिव है और जिसका मतलब होता है विशाल, बहुत बड़ा, खुला, उसे स्पेशियस कहा जाता है। Bedroom of a mighty king, mighty का मतलब होता है पराक्रमी, तो आप इस वर्ड को भी नोट कर, नोट कर सकते हैं, माइटी किंग। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? There lived a white louse named Manda Mandari Sarpini in the spacious bedroom of a mighty king. मतलब क्या हुआ इस लाइन का कि एक पराक्रमी राजा के शयन कक्ष में, मतलब बेडरूम में, मतलब विशाल शयन कक्ष में एक मंदारश्री पिनी नाम की जूं रहा करती थी। चलिए आगे देखिए। She used to live in the corner of the bedsheet spread over the king's beautiful bedsheet. क्या मतलब हुआ? She use to live, देखिए यहाँ पर यूज टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया गया है। दोस्तों, जब भी हम कोई ऐसा वाक्य बनाते हैं जहाँ पर हम ये शो करना चाहते हैं कि पास्ट में किसी की, किसी व्यक्ति की कोई आदत या कंसिस्टेंसी को शो करते हैं, जो वो व्यक्ति किसी भी काम को निरंतर किया करता है, तो वहाँ पर यूज टू का प्रयोग किया जाता है। और आपको ये चीज़ भी याद रखनी है कि यूज टू के बाद हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो क्या मतलब हुआ? She use to live, वह रहा करती थी, इन the corner, एक कोने में रहा करती थी, ऑफ the bedsheet मतलब चादर के कोने में रहा करती थी, स्प्रेड जो कि फैली हुई थी, Over the king's beautiful bed sheet. दोस्तों यहाँ एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया गया जिसका मतलब होता है का के की किंग्स ब्यूटीफुल बेडशीट और, और ये जो वर्ड है बेडशीट इसका मतलब होता है चारपाई। तो आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? She used to live in the corner, वो एक कोने में रहा करती थी, ऑफ द बेडशीट चादर के स्प्रेड जो फैली हुई थी, ओवर ऊपर, किसके ऊपर? Over the king's beautiful bedsheet जो कि राजा के सुंदर चारपाई के ऊपर फैली हुई थी, उस बेडशीट के कोने में वो रहा करती थी। चलिए आगे देखिए। Every day when the king was fast asleep. दोस्तों ये जो वाक्य है ये एक सिंपल पास्ट का वाक्य है। सिंपल पास्ट का मतलब है कि हम कोई भी ऐसा वाक्य बनाते हैं जिसके अंदर कोई वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाता है, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग किया जाता है और साथ में नाउन या एडजेक्टिव आता है, तो उसे सिंपल पास्ट का वाक्य कहा जाता है। और यदि वो प्रेजेंट में हो तो उसको सिंपल प्रेजेंट बोलते हैं और पास्ट में हो तो सिंपल पास्ट। तो ये पास्ट सिंपल पास्ट का वाक्य है। एवरी डे मतलब कि हर रोज, व्हेन जब, the king was fast asleep, asleep एक एडजेक्टिव है, आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं, इसका मतलब था सोया हुआ। जब राजा सोया हुआ होता था, the louse sipped his blood, जो लाउज थी आ, मतलब कि जूं, सिप, सिप करने का मतलब होता है किसी चीज़ को चूसना, घूंट लेना, उसका चुस्की लेना, तो वो आ, उसके खून को, हिज ब्लड मतलब उसके रक्त को चूसती थी, पीती थी। एंड क्रैप्ट बैक और वापस, और दोस्तों ये जो वर्ड है क्रैप्ट, ये क्रीप की सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब था रेंगना, और क्रैप्ट बैक रेंग कर वापस चली जाती थी, क्रैप्ट बैक अगेन दोबारा वापस चली जाती थी, इनटू अ कॉर्नर एक कोने में, ऑफ द बेड, बेड के, over the over the bed cover मतलब कि बेड के कवर के कोने में चली जाती थी, टू हाइड हर सेल्फ अपने आप को छुपाने के लिए। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि हर रोज़ जब राजा सोया हुआ होता था तो जूं जो थी वो उसका खून पिया करती थी और वापस रेंग कर अब एक कोने में चली जाती थी of the bed cover, bed cover के, टू हाइड हर सेल्फ खुद को छुपाने के लिए। और दोस्तों हाइड एक वर्ब है जिसका मतलब होता है छुपाना। चलिए आगे देखते हैं। वन नाइट मतलब कि एक रात, आ बैड बग नेम्ड अग्निमुखा, क्या मतलब हुआ? एक रात अ बैड बग एक खटमल, नेम्ड अग्निमुखा मतलब अग्निमुखा नामक खटमल, नेम्ड मतलब नामक, स्ट्रोल्ड, स्ट्रोल का मतलब होता है घूमना फिरना, सैर करना, तो वो सैर करता हुआ strolled into the bedroom of the king मतलब कि वो राजा के शयन कक्ष में घूमता हुआ आया। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि एक रात अ बेड बग नेम्ड अग्निमुखा मतलब कि अग्निमुखा नाम का खटमल strolled into the bedroom of the king राजा के शयन कक्ष में घूमता हुआ आया। द लाउज सॉ हिम, दोस्तों ये एस ए डब्ल्यू ये सी की सेकंड फॉर्म है, सॉ इसका सी का मतलब देखना और सॉ मतलब देखा, और इसकी जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो है सॉ। तो क्या मैं, और ये पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है क्योंकि यदि हम पास्ट इंडेफिनिट में अफर्मेटिव का वाक्य बनाते हैं तो वहाँ सेकंड फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? द लाउज सो हिम, जू ने उसे देखा, एंड टोल्ड, और उसे कहा टू गेट आउट, बाहर जाने को, सीन्स क्योंकि the whole, the whole of the bedroom मतलब कि जो पूरा शयन कक्ष है, वॉज हर टेरिटरी, वो क्या है, उसका इलाका है। टेरिटरी का मतलब होता है अधिकार क्षेत्र या इलाका। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि the louse saw him and told to get out, मतलब कि जू ने उसे देखा और उसे बाहर जाने को कहा, since the whole of the bedroom was her territory only, क्योंकि जो ये जो पूरा जो बेडरूम था मतलब शयन कक्ष था, वो उसका क्या था, वो उसका क्षेत्र था, वो उसका इलाका था। बट लेकिन द बैड बग सैड, लेकिन जो खटमल था उसने कहा टू हर उसको, क्लेवरली, क्लेवरली एक एडवर्ब है दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा। मोस्ट ऑफ द टाइम अधिकतर यदि कोई वर्ड एल वाई पे ख़त्म होता है तो वो एडवर्ब होता है, और एडवर्ब का मतलब होता है ऐसा कोई भी शब्द, ऐसा कोई भी वर्ड जो किसी वर्ब की विशेषता को बताए उसे एडवर्ब कहा जाता है। और जैसे मैंने आपको बताया कि ज़्यादातर समय मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो वर्ड है वो एल वाई पे ख़त्म होता है और वो उसे एडवर्ब कहा जाता है। तो ये एडवर्ब है क्लेवरली, जिसका मतलब होता है चालाकी से। तो इसका क्या मतलब हुआ, बट लेकिन the bed bug said to her, लेकिन खटमल ने उससे कहा, क्लेवरली चालाकी से कहा, लुक देखो, you ought to be a little courteous to your guest. क्या मतलब हुआ, ऑट टू बी मतलब चाहिए, जब हम किसी को कोई सलाह देते हैं तो ऑट टू बी का प्रयोग किया जाता है, यदि चाहें तो शुड का भी प्रयोग कर सकते हैं यहाँ पर। तो क्या मतलब हुआ, you ought to be a little courteous to your guest, मतलब आपको अपने मतलब कि मेहमानों के प्रति तो थोड़ा विनम्र होना चाहिए। कर्टियस का मतलब है विनम्र, विनम्र होना चाहिए। I am your guest tonight, आज मैं आपका मेहमान हूँ। टू नाइट मतलब आज रात, आज की रात में आपका मेहमान हूँ। I am your guest tonight, मैं आज की रात में आपका मेहमान हूँ। The louse got carried away, दोस्तों ये जो वर्ड है कैरिड अवे, आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं, इसका मतलब होता है बहक जाना, और ये एडजेक्टिव है इसलिए इसको वर्ब के बनाने के लिए गेट का प्रयोग किया गया, और गेट की सेकंड फॉर्म है गॉट, क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है। क्या मतलब हुआ, the louse got the louse got carried away, जूं जो है वो बह के गई, by the bed bug's sweet talks, मतलब कि खटमल की मीठी बातों से। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ, the louse got carried away by the bed bugs sweet talks, मतलब कि खटमल की मीठी बातों से जूं बहक गई। शी गेव हिम शेल्टर, दोस्तों शेल्टर नाउन है जिसका मतलब होता है शरण, और ये गिव की सेकंड फॉर्म में गेव जिसका मतलब होता है देना। शी गेव हिम, और ये हिम जो है वो खटमल के लिए यूज़ हो रहा है। शी गेव हिम शेल्टर, उसने उसे शरण दे दी या आश्रय दे दिया, सेइंग ये कहते हुए, इट्स ऑल राइट कि मतलब सब ठीक है, you can stay here tonight, मतलब कि आज की रात तुम यहाँ ठहर सकते हो, बट लेकिन you will not bite. Bite का मतलब होता है काटना, आप इस वर्ड को भी नोट कर सकते हैं, बाइट का मतलब होता है काटना। तो क्या मतलब हुआ, बट लेकिन you will not bite the king, लेकिन तुम राजा को नहीं काटोगे, टू सक हिज ब्लड, उसका खून चूसने के लिए। दोस्तों ये जो वर्ड है एस यू सी के, सक, ये वर्ब है जिसका मतलब होता है चूसना। तो इस वर्ड को भी आप नोट कर सकते हैं, सक मतलब चूसना। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ, बट लेकिन you will not bite the king to suck his blood, लेकिन तुम राजा को नहीं काटोगे उसका खून चूसने के लिए। और दोस्तों यहाँ पर आप इस सीन को देख सकते हैं कि ये जू है और ये खटमल है। चलिए हम आगे देखते हैं इसको। But I am your guest, क्या मतलब हुआ, आ, लेकिन मैं आपका मेहमान हूँ। Give me some eatables, eatables का मतलब होता है खाने की चीज़ें, खाद्य पदार्थ। तो क्या मतलब हुआ, गिव मी सम ईटेबल्स मतलब मुझे कुछ खाने का सामान दो। द बैड बग आस्ड, मतलब कि जो बैड बग था, खटमल था, आस्ड उसने कहा या कह सकते हैं पूछा, what better food you can serve me, मतलब सर्व करने का मतलब होता है परोसना। What better food you can serve me मतलब आप आ, क्या अच्छा खाना मुझे परोस सकते हो, देन द किंग्स ब्लड, राजा के ब्लड से। मतलब राजा, इसका क्या मतलब हुआ, what better food you can serve me than the king's blood, मतलब राजा के खून से अच्छा खाना, मतलब कि क्या आप राजा के खून से कोई अच्छा खाना मुझे परोस सकते हो। आगे देखिए, वेल अच्छा, रिप्लाइड द लाउज मतलब कि जू ने जवाब दिया, you can suck the king's blood, यहाँ भी एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग है, इसका मतलब काके की। तो क्या मतलब हुआ, यू कैन सक, आप चूस सकते हो द किंग्स ब्लड, राजा के खून को, साइलेंटली। ये भी आप देखिए यहाँ जैसे मैंने आपको बताया था, जब किसी वर्ड में एल वाई आता है तो वो एडवर्ब होता है। एडवर्ब मतलब जो वर्ब की विशेषता को बताए, तो ये एडवर्ब है साइलेंटली, जिसका मतलब होता है खामोशी से, चुपचाप तरीके से। तो क्या मतलब हुआ, you can suck the king's blood silently, मतलब कि तुम राजा का खून पी सकते हो, मतलब कि चुपचाप, मतलब कि खामोशी से राजा का खून पी सकते हो। He must not get hurt in any way, मतलब और ये जो ही है वो राजा के लिए यूज़ हो रहा है। He must not get hurt in any way मतलब कि आ, वह उन्हें किसी भी तरह से, आ, किसी भी तरीके, एनी वे मतलब किसी भी तरह से, आ, मतलब गेट हर्ट मतलब उन्हें हर्ट नहीं होना चाहिए, मतलब उन्हें चोट नहीं पहुंचनी चाहिए, या उन्हें, या कह सकते हैं उन्हें नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। तो क्या मतलब हुआ, he must not get hurt in any way, उन्हें किसी भी तरह से नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, उन्हें चोट नहीं लगनी चाहिए। चलिए आगे देखिए, अग्रीड, अग्रीड का मतलब था राज़ी हो जाना, सहमत हो जाना। अग्रीड मतलब सहमत हो गया, सहमत। सैड द क्लेवर बैडबग, किसने कहा, क्लेवर बैडबग मतलब चालाक खटमल ने कहा। एंड वेटेड, और उसने इंतज़ार किया, फॉर द किंग, राजा का, टू अराइव, आने का, और उसने राजा के आने का इंतज़ार किया इन द बेडरूम, शयन कक्ष में। And sleep on the bed, और उसके बेड पर मतलब कि उसके सोने का, बेड पर उसके सोने का उसने इंतज़ार किया। आगे देखिए, व्हेन द नाइट फेल, दोस्तों ये फॉल के सेकंड फॉर्म में फेल, इसका मतलब पढ़ना या फिर होना। तो क्या मतलब हुआ, व्हेन द नाइट फेल मतलब कि जब रात हो गई।
The king entered into his bedroom, जो राजा था, द एंटर्ड, उसने प्रवेश किया इनटू हिज बेडरूम, अपने शयन कक्ष में। तो क्या मतलब हुआ? व्हेन द नाइट फेल, जब रात, रात हो गई, राजा ने अपने शयन कक्ष में प्रवेश किया। एंड स्लेप्ट, और ये स्लीप की सेकंड फॉर्म में स्लेप्ट, सो गया, ऑन द बेड, और वो बेड पर सो गया। चलिए आगे देखिए। द ग्रीडी बैड बग, दोस्तों ग्रीडी एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है लालची। द ग्रीडी बैड बग, जो लालची खटमल था, फॉरगोट, ये फॉरगेट की सेकंड फॉर्म है, फॉरगेट भूल गया, ऑल अबाउट हिज प्रोमिसेस, अपने स-, अपने वादों के बारे में भूल गया। एंड बिट, और ये बाइट की सेकंड फॉर्म बिट, और बिट मतलब काट लिया। The sleeping king, sleeping king, सोते हुए राजा को, हार्ड मतलब किंग हार्ड मतलब बहुत ज़्यादा काट लिया सख्त तरीके से, टू सक हिज ब्लड, उसके खून को चूसने के लिए। तो क्या मतलब हुआ इस पूरी लाइन का? The greedy bad bug forgot all about his promises, मतलब कि जो, अ, च-, लालची खटमल था वो अपने खटमल था वो अपने सारे वादों के बारे में भूल गया। And bit the sleeping king hard to suck his blood, और उसने सोते हुए राजा को, अ, बहुत सख्ती से काटा उसका खून चूसने के लिए। चलिए आगे देखिए। It's a royal blood, royal का मतलब होता है शाही, इट्स अ रॉयल ब्लड मतलब ये शाही खून है। थॉट, और ये थिंक की सेकंड फॉर्म है, थॉट मतलब सोचा, थॉट द बैड बग मतलब कि खटमल ने क्या सोचा, अ, ये शाही, अ, it's a royal blood, it's a royal blood, ये शाही खून है, थॉट द बैड बग, खटमल ने सोचा। एंड कंटिन्यूड, और वो जारी रहा, सकिंग चूसना मतलब वो ज-, उसने चूसना जारी रखा, टिल जब तक द किंग फेल्ट, जब तक किंग को महसूस नहीं हुआ, ये फील की सेकंड फॉर्म में जब तक किंग को महसूस नहीं हुआ, अ टेरिबल इचिंग मतलब एक बहुत ज़्यादा खुजली उसे महसूस नहीं हुई जब तक वो उसके खून को चूसता रहा। इन हिज स्किन, उसकी स्किन में, उसकी त्वचा में, अ, या कह सकते हैं खाल में। द किंग वोकअप, ये वेकअप की सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब होता है नींद से जागना। द किंग वोकअप, जो राजा था वो जाग गया। एंड देन, और फिर ऑर्डर्ड हिज सर्वेंट्स, उसने अपने नौकरों को आदेश दिया, ऑर्डर सर्वेंट्स टू फाइंड, ढूँढने का, द बैड बग मतलब खटमल को, एंड किल इट, और उसको मारने का। चलिए आगे देखिए। बट लेकिन the bad bug hid himself, दोस्तों ये जो वर्ड है हिड, ये हाइड की सेकंड फॉर्म है, आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं। इसकी तीन फॉर्म होती हैं, हाइड, हिड, हिडन। हिडन इसकी थर्ड फॉर्म है, हाइड फर्स्ट फॉर्म है, और एच आई डी ये सेकंड फॉर्म है, जिसका मतलब होता है छुपना, और इसका मतलब हो गया छुप गया। तो क्या मतलब हुआ? बट लेकिन the bad bug, bug hid himself, लेकिन खटमल ने खुद को छुपा लिया into the joints of the bed sheet, bed stead. Bed steeds का मतलब होता है वो बेड स्टीड मतलब चारपाई, लेकिन उसने खुद को छुपा लिया into the joints of the bed steed, मतलब चारपाई के जो जॉइंट्स थे, अ, उसके अंदर उसने खुद को छुपा लिया, जो उसके जॉइंट्स थे उसके अंदर।
एंड दस इस प्रकार, दस मतलब इस प्रकार, एस्केप्ड बच गया, हिज डिटेक्शन मतलब वो पकड़े जाने से बच गया, डिटेक्शन का मतलब पकड़े जाना, और वो पकड़े जाने से बच गया, एस्केप मतलब होता है बच जाना। The servants of the king जो राजा के नौकर थे, इंस्टीड मतलब कि बजाय, इंस्टीड फाउंड द लाउज मतलब इंस्टीड मतलब उसके बजाय फाउंड द लाउज उन्हें उन, उन, उन्हें जूं मिल गई ऑन द बेडशीट मतलब कि चादर पर। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ, servants, the servants of the king instead found the louse on the bedsheet मतलब कि राजा के नौकरों को इसकी बजाय जूं मिल गई चादर पर, on the bedsheet. They caught her and killed मतलब कि, और ये कैच की सेकंड में दे कॉट हर, उन्होंने उसे पकड़ा एंड किल्ड और उसे मार दिया। चलिए आगे देखिए दोस्तों, अब इस जो कहानी का मॉरल है उसे भी देख लेते हैं। Never trust the strangers, stranger का मतलब होता है अजनबी और ये प्लूरल नाउन है स्ट्रेंजर्स, तो क्या मतलब हुआ, नेवर ट्रस्ट द स्ट्रेंजर्स मतलब कि अजनबियों पर कभी भी भरोसा मत करो। तो दोस्तों जो कहानी से, जो कहानी तो बहुत छोटी है और जो लेकिन कहानी से जो शिक्षा मिलती है वो वाकई में बहुत अच्छी है। कभी भी अजनबी लोगों पर हमें भरोसा नहीं करना चाहिए। जैसा हमने इस स्टोरी के अंदर भी देखा कि उस जू ने उस खटमल की बातों पर यकीन करा और लास्ट में उसको अपनी ही जान गंवानी पड़ी, जिससे हमें पता चलता है कभी भी अजनबियों पर यकीन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से स्टोरी थी और मैंने कोशिश की है अपनी तरफ से आपको हर वर्ड की मीनिंग बताने की। यदि आपको आज की स्टोरी अच्छी लगी हो और आपको मेरा प्रयास भी अच्छा लगा हो तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक ज़रूर करें। दोस्तों लाइक करने में आपका ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दो चार सेकंड लगते हैं, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी करें ज़रूर, और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें। यहाँ तक सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.